नमस्कार साथियों, आप सभी के एक बार फिर से स्वागत है ABHYAAS AGRI ACADEMY के यूट्यूब चैनल पर। इस वीडियो के अंदर हम genetics के कुछ इंपॉर्टेंट जो रेशो होते हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। तो बहुत सारे रेशो अलग-अलग आप पढ़ते होंगे तो कंफ्यूजन होता होगा, तो यहाँ पर हम एक साथ सभी जो है रेशो जो अलग-अलग, ठीक है ना, मोनो हाइब्रिड क्रॉस के, डाई हाइब्रिड क्रॉस के, ट्राई हाइब्रिड क्रॉस के जितने भी रेशो हैं उन सबको हम यहाँ पर एक साथ पढ़ने वाले हैं। तो इस वीडियो को अंत तक देखिए, आपको सारे रेशो एक साथ मिल जाएंगे, जिससे क्या होगा आपको है ना एग्जाम में रिवीजन करने में बहुत ज़्यादा हेल्प होगी। एक साथ एक ही पेज पे आप नोट कर लेना, तो इससे क्या होगा जल्दी पाँच मिनट में आप सारे रेशो याद कर सकते हो और एग्जाम में यही बार बार पूछे जाते हैं। तो चलिए genetics के इंपॉर्टेंट रेशो की हम बात कर लेते हैं। जस्ट वन मिनट, genetics के इंपॉर्टेंट रेशो, ठीक है। सबसे पहले हम बात करेंगे मोनो हाइब्रिड क्रॉस से लेकर, है ना। सबसे पहले हम बात करेंगे मोनो हाइब्रिड क्रॉस की। ओके, सबसे पहले किसकी बात करेंगे हम, mono hybrid cross. Mono hybrid cross जो होता है सिंपल कि भाई हम सिंगल कैरेक्टर का लेके स्टडी करते हैं, तो वहाँ पर जीनोटाइपिक और फिनोटाइपिक अनुपात क्या होता है, है ना। फिनोटाइप अनुपात कितना होता है, फिनोटाइप, ठीक है ना, रेशो जो है फिनोटाइप रेशो होगा, याद रखना तीन अनुपात एक, याद रखेंगे तीन अनुपात एक होता है। जीनोटाइपिक रेशो कितना होता है, जीनोटाइप रेशो जो होता है वो कितना होता है हमारा, वो एक अनुपात दो अनुपात एक होता है। ठीक है, ये हमारे मोनो हाइब्रिड में फिनोटाइप जीनोटाइप आप याद रखें। अगला हमारा डाई हाइब्रिड क्रॉस की बात करेंगे। अब हम किसकी बात करेंगे, डाई हाइब्रिड क्रॉस। तो डाई हाइब्रिड क्रॉस में आप या, याद रखेंगे ये di hybrid cross, di hybrid cross में आप याद रखेंगे क्या, तो आंसर है पहले नंबर पर याद रखेंगे आप फिनोटाइप, फिनोटाइप रेशो। तो फिनोटाइप रेशो जो होता है, फिनोटाइपिक रेशो जिसे हम कहते हैं, वो होता है नौ तीन तीन एक। यस, ये होता है नौ तीन तीन एक। दूसरा होता है हमारा, ठीक है, जीनोटाइप रेशो। तो जीनोटाइप रेशो आप डायरेक्ट याद करें क्या, एक सौ बाईस, इस तरह से याद कर लें आप, एक सौ बाईस चार सौ बारह एक सौ इक्कीस, ये संख्या याद कर लें, सब में अनुपात लगा देना ऐसे, एक सौ बाईस चार सौ बारह एक सौ इक्कीस, इस तरह से नंबर याद कर लें तो आपको क्या है याद रहेगा। नंबर से ऐसे याद करना, एक सौ बाईस, यहाँ पर एक सौ बाईस है ना, एक सौ बाईस चार सौ बारह एक सौ इक्कीस, इस तरह से याद करें। एक सौ बाईस है, है ना, गलती से लिखा गया एक सौ एक सौ बाईस चार सौ बारह एक सौ इक्कीस होता है। ठीक है, डाई हाइब्रिड हो गया। अब हम बात कर लेते हैं ट्राई हाइब्रिड की। मैं आपको निकालना भी बता दूंगा, बहुत सिंपल है ट्राई हाइब्रिड।
देखो ट्राई हाइब्रिड क्रॉस जो होता है ना भाई, तीन को लेकर स्टडी करेंगे तो यहाँ पर सिर्फ आपको फिनोटाइप रेशो ही याद करना है, क्योंकि जीनोटाइप बहुत बड़ा हो जाता है और एग्जाम में पूछा नहीं जाता, बहुत बड़ा हो जाएगा और एग्जाम में पूछा नहीं जाएगा। ये सत्ताईस triple nine three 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 और वन ये होता है, सत्ताईस triple nine triple three one. देखो या ये कैसे आया सारी चीज़, देखो आपको मैंने ये बताया कि मोनोहाइब्रिड क्रॉस में, अभी हमने मैंने आपको बताया कि मोनोहाइब्रिड क्रॉस जो होता है, मोनोहाइब्रिड में आपको मैंने फिनोटाइपिक रेशो बताया कितना, तीन अनुपात एक। जब हम एक कैरेक्टर की स्टडी करते हैं, अगर डाई हाइब्रिड में हम दो कैरेक्टर की, चलो एक और एक्स्ट्रा कैरेक्टर ले लिया आपने, उसका भी इतना ही आएगा, इन दोनों का गुणा कर दोगे आप, नाइन थ्री थ्री वन, देखो ये डाई हाइब्रिड का आ गया। बोले सर ट्राई हाइब्रिड में तीन कैरेक्टर, तो एक कैरेक्टर का याद रखें, एक कैरेक्टर का थ्री एच टू वन, दो कैरेक्टर का उसका भी थ्री एच टू वन, उसका भी अगला तीसरा लोगे। बोले सर ट्रिपल का फिर से आप तीन कैरेक्टर ले लोगे ना, तो फिर से आप थ्री एच टू वन का मल्टीप्लाई कर देना। देखो नौ तिया सत्ताईस, तीन तर का नौ, तीन तर का नौ, फिर आएगा तीन, ठीक है, इसका मल्टीप्लाई तीन, तो अपन तीन को थोड़ा बाद में लिख देंगे, है ना, इस तीन को यहाँ लिखो, फिर नौ एकम नौ, फिर तीन एकम तीन, तीन एकम तीन और एक, तो अपन ने क्या किया, इसको जमा दिया, इस नौ को आगे लिख दिया और तीन को यहाँ लिख दिया, याद करने के पर्पज से ये आ गया triple nine triple three one. तो इस प्रकार से आप याद कर सकते हैं अगर कभी भूल जाएं तो। थ्री अनुपात एक कैरेक्टर का तीन अनुपात एक, दो कैरेक्टर ले लिया तो तीन अनुपात एक, तीन अनुपात का गुणा कर दो, अगर तीन ले लिए तो तीन अनुपात तीन, तीन बार गुणा कर लो, चार ले लिए चार बार गुणा कर लो, बस सिंपल है, ठीक है, ये हो गए। अब हम बात करते हैं मोनोहाइब्रिड टेस्ट क्रॉस रेशो का फिनोटाइप जीनोटाइप रेशो। कौन सा? Monohybrid, monohybrid test cross. तो इसमें फिनोटाइप रेशो जीनोटाइप याद रखना, मोनोहाइब्रिड टेस्ट क्रॉस रेशो में कितना होता है, एक अनुपात एक, जीनोटाइप फिनोटाइप दोनों है ना, जीनोटाइप हो चाहे फिनोटाइप रेशो हो, दोनों एक अनुपात एक ही होता है, जीनोटाइप फिनोटाइप। उसी प्रकार डाई हाइब्रिड टेस्ट क्रॉस हो याद रखें आप, di hybrid test cross ratio, di hybrid test cross ratio. तो di hybrid test cross ratio जो होता है वो क्या होता है, di hybrid test cross ratio ये होता है हमारा वन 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 चार बार, ठीक है। जीनोटाइप फिनोटाइप, हाँ दोनों जीनोटाइप फिनोटाइप सेम है ना, जीनोटाइप भी इतना ही होगा, फिनोटाइप भी इतना होगा, ठीक है ना। जीनोटाइप रेशो भी यही है और फिनोटाइप रेशो भी यही है, किसमें, टेस्ट क्रॉस में, ठीक है। Di hybrid test cross ratio, mono hybrid test cross ratio याद रखें आप। अगला मोस्ट इंपोर्टेंट है, अगला क्या है, अगला हमारा है कि जो है ना लो ऑफ डोमिनेंस होते हैं उसके एक्सेप्शन नहीं होते, इनकम्प्लीट डोमिनेंस, ठीक है ना। तो इनकम्प्लीट डोमिनेंस में है ना, इनकम्प्लीट डोमिनेंस, इनकम्प्लीट डोमिनेंस में अपूर्ण प्रभाविता जिसे हम कहते हैं ना, अपूर्ण प्रभाविता का जो होता है केस, अपूर्ण प्रभाविता, अपूर्ण प्रभाविता के केस में आप देखोगे क्या होता है, एक अनुपात दो अनुपात, देखो फिनोटाइप जीनोटाइप है ना, फिनोटाइप और जीनोटाइप समान होता है। फिनोटाइप अनुपात कितना, एक अनुपात दो अनुपात एक, यही जीनोटाइप भी होता है ना, जीनोटाइप भी यही होता है, जीनोटाइप रेशो भी यही होता है, कितना, एक अनुपात दो अनुपात एक, ठीक है ना, दोनों सेम ही होता है, एक अनुपात यहाँ पे याद रखें एक दो एक, जीनोटाइप फिनोटाइप ये सेम होता है, किसमें, अपूर्ण प्रभाविता के केस में। अगला हमारा कोडोमिनेंस होता है, कोडोमिनेंस, ठीक है ना, कोडोमिनेंस में जिसको हम सह प्रभाविता कहते हैं ना, सह प्रभाविता, सह प्रभाविता जो होता है उसमें भी सेम होता है, ठीक है ना, जीनोटाइप और फिनोटाइप रेशो दोनों सेम होता है, जीनोटाइप फिनोटाइप दोनों क्या होता है, समान होता है, एक अनुपात दो अनुपात एक। सह प्रभाविता के केस में भी एक दो एक ही होता है और जीनोटाइप फिनोटाइप रेशो बिल्कुल सेम होता है, इसको आप याद रखेंगे, ठीक है, यहाँ तक हो गए। अब हम बात कर लेते हैं कि जो नॉन एलीलिक जीन इंटरेक्शन होता है, जैसे कंप्लीमेंट्री जीन एक्शन है, सप्लीमेंट्री जीन एक्शन है, उनकी हम बात कर लेते हैं ना, उन्हें हम नॉन एलीलिक जीन इंटरेक्शन कहते हैं। जैसे कंप्लीमेंट्री में कितना आता है, complementary gene action, complementary gene action, तो कंप्लीमेंट्री जीन एक्शन में आएगा, याद रखें आप, कितना आएगा, नाइन एच टू सेवन आता है। डुप्लीकेट जीन एक्शन में कितना आता है, डुप्लीकेट जीन एक्शन का रेशो, तो डुप्लीकेट जीन एक्शन का रेशो आप याद रखेंगे पंद्रह अनुपात एक होता है, बिल्कुल। इसके बाद आप याद रखेंगे सप्लीमेंट्री, सप्लीमेंट्री का कितना होता है, सप्लीमेंट्री जीन एक्शन है ना, उसका होगा नौ अनुपात तीन अनुपात चार, ओके, सप्लीमेंट्री का हो गया। इसके बाद बात करें हम पॉलीमेरिक जीन एक्शन, किसकी, पॉलीमेरिक जीन एक्शन, तो polymeric gene action, polymeric gene action का कितना होगा, तो आंसर है नौ अनुपात छः अनुपात एक होता है। इसके बाद करें हम inhibitory gene action, inhibitory gene action, inhibitory gene action, inhibitory gene action का कितना होता है, तेरह अनुपात तीन होता है। इसके बाद अगला देखोगे आप मास्किंग कितना होता है, मास्किंग, ठीक है, मास्किंग जीन एक्शन का बारह, ठीक है, तीन एक, बारह तीन एक हो गया। इसके बाद लास्ट होता है हमारा बारह तीन है, आठ नहीं है, बारह तीन एक, लास्ट वाला हमारा याद रखेंगे आप, क्या लास्ट वाला, additive gene action, additive gene action, last वाला क्या याद रखेंगे आप, एडिटिव जीन एक्शन, ये होता है एक चार छः चार एक, ये आप याद, एडिटिव जीन एक्शन एक चार छः चार एक, ये हमारे सारे याद रखें। नॉन एलीलिक जीन इंटरेक्शन होते हैं। कंप्लीमेंट्री में नाइन एच टू सेवन होता है, डुप्लीकेट में पंद्रह अनुपात एक होता है, सप्लीमेंट्री में नौ तीन चार होता है, पॉलीमेरिक में नौ छः एक होता है, इनहिबिटरी में तेरह तीन होता है, मास्किंग बारह तीन एक होता है, एडिटिव में वन फोर सिक्स फोर वन होता है। इसके अलावा एक दो और इम्पोर्टेंट है स्पेशल, उनको याद रखें। जैसे लीथल जीन एक्शन में कितना आता है ना, lethal gene action, lethal gene में कितना आता है, दो अनुपात एक, ठीक है। इसके बाद है ना कपलिंग फेज और रिपल्सन फेज होता है लिंकेज के प्रकार। कपलिंग है ना, coupling test cross ratio, coupling में टेस्ट क्रॉस रेशो होता है, ये ये होता है सात एक एक सात। इसके बाद रिपल्सन में, रिपल्सन फेज में जो आएगा यहाँ पर एक सात सात एक, याद रखें ये वन, देखो डाई हाइब्रिड का टेस्ट क्रॉस रेशो आता है वन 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 चार बार, उसकी जगह एक्सेप्शन होता है डाई हाइब्रिड क्रॉस का रेशो का एक्सेप्शन क्या है अपना जो है इन लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट का आपको मालूम है कि लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट नियम जो होता है, स्वतंत्र अपवन का नियम, वो डाई हाइब्रिड क्रॉस पर बेस्ड होता है। तो डाई हाइब्रिड क्रॉस में test cross ratio one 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 चार बार आता है। ये उसके एक्सेप्शनल फॉर्म होते हैं कपलिंग फेज और रिपल्सन फेज कि वन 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 चार बार ना आते हुए यहाँ पर इस प्रकार का आता है, कपलिंग में ये आता है, रिपल्सन में आता है। तो ये सभी प्रकार के रेशो एक साथ मैंने आपको लिखा दी है, इनको अच्छे से आप नोट कर लेना दोस्तों। अगर आप पहली बार ABHYAAS AGRI ACADEMY के यूट्यूब चैनल से जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे आने वाले जितने वीडियोज़ हैं, शॉर्ट वीडियोज़, एमसीक्यू वीडियोज़, वो सभी आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होंगे। इसी तरह शॉर्ट वीडियोज़ अगर आपको किसी भी टॉपिक पर चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। कल एक बच्चे ने बोला सर genetics के रेशो का वीडियो, तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आपको किस टॉपिक्स पर शॉर्ट वीडियो की जो आपको टफ लगता है। तो हम ऐसे छोटे वीडियो जिससे क्या है आप आसानी से देख सकते हैं, ज़्यादा टाइम कंज्यूम नहीं होता और जो इंपॉर्टेंट बातें हैं वो इसमें हम कवर करते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। अगर दोस्तों आप CHHATTISGARH REO exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप या किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप ABHYAAS AGRI ACADEMY application को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करिए, वहाँ से जाके आप कोई भी कोर्स परचेस कर सकते हैं। स्पेशली छत्तीसगढ़ वाले बच्चों के लिए आर ई ओ पर फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट अभी चल रहा है टेस्ट सीरीज एंड कोर्सेज पर, तो आप वो ले सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद।